बहुत चला लिए इंस्टाग्राम के शॉर्ट्स, अब दोस्तों बनाने शुरू कर दीजिए short notes. अगर आप सिलेक्शन की तैयारी चाहते हैं और आप चाहते हैं कि आपका सिलेक्शन सुनिश्चित हो जाइए, तो दोस्तों सिलेक्शन सुनिश्चित करना चाहते हैं तो आप लोगों को अब इंस्टाग्राम के शॉर्ट्स छोड़ करके अपने pashu parichar के short notes बनाने स्टार्ट करना पड़ेगा। अब सवाल यह आता है कि सर ये short notes के बारे में सब बोलते हैं, short notes बनाओ, short notes बनाओ, हम बनाए कैसे आखिर short notes? तो दोस्तों मैं डॉक्टर सुमित कड़वा आज आपको बताने वाला हूं कि किस तरीके से आप एक चार्ट में कंप्लीट आपका रिवीजन आपके अकॉर्डिंग सेट कर सकते हैं, क्योंकि दोस्तों ये अंतिम समय है और रण में जो अंत तक टिका रहता है, आखिर में जो अपने शौर्य का परचम दिखाता है, वही दोस्तों युद्ध का असली विजेता होता है। और ये एग्जाम भी एक युद्ध से कम नहीं है। तो हो जाइए तैयार और उठा लीजिए अपना कलम रूपी हथियार और देखिए मैं आपको बताता हूं किस तरीके से short notes बनाते हैं। जितने भी यहाँ पे सवाल आपके सामने छोड़ूंगा सभी के जवाब आप कमेंट बॉक्स में लिख देना, लेकिन मैं आपके सामने ये प्रेजेंट करने जा रहा हूं कि आप लोग short notes kaise bana सकते हैं। जैसे कि दोस्तों आज का मान लो टॉपिक लेकर के आता हूं कि गाय के ऊपर आपको short notes बनाने हैं, तो सर गाय पे कैसे हम short notes बनाएं इसके बारे में जरा बताइए। तो देखो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूं, ये हो गई गाय। अब गाय के बारे में आपको short notes बनाने हैं तो सबसे पहले दोस्तों शुरुआत कैसे करेंगे, अब दो मिनट तक बिना रुके बिना थके ढंग से देख लेना, सारी बात समझ में आ जाएगी। गाय में मैं सबसे पहले कह देता हूं इसका वयस्क यानी एडल्ट दोस्तों नर क्या कहलाता है, मादा क्या कहलाती है, ये क्या कहलाते हैं कमेंट बॉक्स में आप लोग बता देंगे। गाय का जो यहाँ पे दोस्तों बात बोलूं, इसका आवास क्या कहलाता है, गाय का जो समूह है वो क्या कहलाता है। गाय का दोस्तों मुख्य रूप से बात करें गाय के लिए तो इसमें संभोग की क्रिया क्या कहलाती है, संभोग के बाद में दोस्तों क्या यहां पर देखने को मिलेगा, प्रसव की क्रिया। तो दोस्तों प्रसव की क्रिया इसमें क्या कहलाती है, गाय में प्रसव की क्रिया क्या कहलाती है, बहुत ही प्यारा तरीके से आप लोग लिख लेंगे। इसके बाद दोस्तों प्रसव के बाद गाय का बच्चा यानी कि न्यूबॉर्न जो है वो क्या कहलाता है, ये सब कमेंट बॉक्स में आप बता देंगे। इसके अलावा दोस्तों आप लोगों को पता है गाय का जो बच्चा है वो काफ कहलाता है, ठीक है साहब। इसके अलावा दोस्तों वयस्क की बात हो गई, जवान, बच्चे के बाद जवान नर जो गाय का है वो क्या कहलाएगा। गाय में दोस्तों जवान इसकी मादा की बात करूं, और मुख्य रूप से देखें तो इस गाय के लिए यहाँ पे गाय शब्द नहीं यूज होकर के आपका कौन सा शब्द दोस्तों यहाँ पर काम में लिया जाएगा, वो है केटल। क्या काम में लिया जाएगा? केटल। केटल का मतलब होता है मवेशी। केटल का मतलब क्या होता है? मवेशी। दोस्तों मवेशी, मवेशी क्या है? गाय का पूरा परिवार है जिसमें बछड़ा भी शामिल होगा, बेल भी शामिल होगा, सभी शामिल होंगे, तो वो होते हैं मवेशी। और गाय होती है इसकी वयस्क मादा। ठीक है साहब, इतनी बातें हो गई। आगे बताओ हम किस तरीके से आगे बढ़ सकते हैं। फिर इसके बाद यहीं पे आप लिखेंगे कि इसके गुणसूत्र क्या हो, कितने हैं। साथ ही साथ यहां आप ये बता देंगे कि इसका जो बधियाकृत नर है वो क्या कहलाता है। बधियाकृत नर में दोस्तों दो तरीके से बधियाकरण होगा, एक तो बोझा ढोने के लिए बधियाकरण किया जाएगा और एक इस बधियाकरण किस लिए किया जाएगा इसका आपको भी पता है, बोझा ढोने के अलावा दूसरा मांस उत्पादन हेतु इसका बधियाकरण किया जा सकता है। दोस्तों मांस उत्पादन के लिए बधियाकरण करेंगे उसको स्टीयर कहेंगे, और बोझा ढोने के लिए जो बधियाकरण किया जाएगा उसको क्या कह देंगे दोस्तों, आपका मुख्य रूप से बुल्लक कह देंगे। साथ ही यहां पे एक और नाम आता है दोस्तों, वो आता है टीजर बुल क्या है, ये भी ध्यान रखना है। गुणसूत्र कितने होते हैं, इसका वैज्ञानिक नाम क्या होता है, ये भी आपको बताना है। यहां दोस्तों वैज्ञानिक नाम के साथ साथ वैज्ञानिक नाम कितने प्रकार से आप डिवाइड कर सकते हो, देसी गाय का वैज्ञानिक नाम क्या है, विदेशी गाय का वैज्ञानिक नाम क्या है। फिर आप कहोगे सर इतनी बातें हो गई और क्या शॉर्ट नोट बनाए, और दोस्तों आप इसकी संख्या से रिलेटेड बना सकते हैं। सर संख्या से रिलेटेड मतलब मतलब आप ये बता सकते हैं कि राजस्थान में दोस्तों कितनी गाय जो है 2019 के अकॉर्डिंग आपके यहां पर देखने को मिलेगी। उसके अलावा यहां आप ये बता सकते हैं कि गाय की संख्या में वृद्धि हुई या बढ़ोतरी हुई। राजस्थान का इंडिया में, इंडिया में बोले तो संख्या के मामले में इंडिया में फर्स्ट कौन सा स्टेट है, इंडिया में फर्स्ट कौन है, वेस्ट बंगाल फर्स्ट पे है, और वेस्ट बंगाल फर्स्ट पे है। राजस्थान इंडिया में कौन सा नंबर रखता है गाय के मामले में, तो राजस्थान सिक्स्थ पोजीशन रखता है। ये सब चीजें आप बता सकते हैं। इसके अलावा यहां और क्या बता देंगे, ईस्ट्रस चक्र जो है, ईस्ट्रस चक्र जो है गाय का कितने दिन का आता है, 21 दिन का आता है। गाय किस प्रकार का जानवर होती है, ईस्ट्रस इसमें से कितने टाइम तक रहती है, हीट गाय में, हीट गाय में 18 से 24 घंटे तक रहती है। गाय किस तरीके का जानवर है, गाय पॉलीइस्ट्रस प्रकार का जानवर है।
ये आप यहाँ मेंशन कर सकते हैं। साथ ही साथ आप ये भी बता सकते हैं कि गाय के अंदर जो कुल दांत है दोस्तों वो कितने होते हैं, 32 होते हैं। दंत सूत्र आप जल्दी से लिख देंगे कितना होता है गाय के अंदर, दंत सूत्र गाय के अंदर कितना होता है। गाय की दोस्तों औसत उम्र कितनी होती है, गाय की दोस्तों औसत उम्र जो है वो कितनी होती है, गाय की दोस्तों यौवनावस्था कितनी एज में आती है। ये सब चीजें आप देखो शॉर्ट नोट की फॉर्म में बना सकते हैं, ऐसे एक चार्ट की फॉर्म में। सर और क्या हम शॉर्ट नोट में लिख सकते हैं, तो देखो जरा यहां से गाय का क्या लिख सकते हो दोस्तों, शारीरिक तापमान आप लोग लिख सकते हैं। यहां से दोस्तों इसकी श्वसन दर आप लोग लिख सकते हैं, यहां से आप इसकी नाड़ी दर लिख सकते हैं दोस्तों। ये सब आप लोग कमेंट करके बताएंगे कितनी होती है। तापमान कितना होता है, हंड्रेड एक सौ एक पॉइंट पाँच डिग्री सेल्सियस जो है वो, सॉरी सेल्सियस नहीं फ़ारेनहाइट, सेल्सियस में तो इतने में तो भूंगड़े बन जाएंगे रे। 101.5 डिग्री फ़ारेनहाइट होता है, सेल्सियस में कितना होता है आप लोग बताएंगे। इसके साथ दोस्तों और क्या बना सकते हैं गाय से रिलेटेड, आप लोग गाय से रिलेटेड और क्या बना सकते हैं कि CIRC central institute research on central institute for research on cattle, ये कहाँ है? ये दोस्तों आपको पता होना चाहिए मेरठ के अंदर है, यूपी के अंदर। गाय के वयस्क नर को आपको पता है बुल कहते हैं, सांड कहते हैं, बेल कहते हैं। क्या कहते हैं? बेल कहते हैं। ठीक है साहब, बेल कह दिया। मादा को क्या कहते हैं? काऊ कहते हैं। आवास इसका क्या होता है दोस्तों? आवास इसका क्या हो जाएगा? यहां से बोले तो गाय का जो आवास है हर्ड यूज कर लेंगे, हर्ड तो इसका समूह हो जाएगा, हर्ड क्या हो जाएगा? समूह। तो आवास हो जाएगा बार्न या बायरे हो जाएगा। संभोग की क्रिया इसमें सर्विंग हो जाएगी दोस्तों, क्या कहलाएगी? सर्विंग। प्रसव की क्रिया दोस्तों इसमें काविंग कहलाएगी। अब देखो काविंग से एक और चीज याद आई कि शॉर्ट नोट में आप और क्या ऐड कर सकते हैं यहां से कि गाय का दोस्तों देखो इधर लेकर के आ रहा हूं, मेरे पास जगह कम है, आप थोड़ा आराम से लिखेंगे। तो गाय का जो गर्भकाल है वो कितने दिन का होता है? 281 दिन के आसपास दोस्तों, 281 से 285 दिन का गर्भकाल जो है वो गाय में मिलेगा, 9 महीने 9 दिन याद रख लेना। इसके अलावा दोस्तों गाय में जो देखें तो शुष्क काल कितने दिन का देखने को मिलता है? शुष्क काल यानी ड्राई पीरियड जो है दोस्तों 60 दिन का मिलेगा।
इसके अलावा दोस्तों गाय में और क्या बात कर सकते हैं, दुग्ध काल यानी कितने टाइम ये दूध देगी, तो दोस्तों 305 दिन, मुख्य रूप से 305 दिन, और 5 दिन अगर कोलेस्ट्रम वाले नहीं काउंट करो तो 300 दिन। इसके अलावा दोस्तों इसके अंदर एक और अपन बोल सकते हैं सर्विस पीरियड। सर्विस पीरियड मतलब है गाय के जन्म के बाद वापिस जो गाय को प्रथम बार क्या करेंगे, प्रथम बार फर्स्ट सक्सेसफुली वो क्या हो जाएगी, कंसीव हो जाएगी, यानी वापिस प्रथम बार सक्सेसफुली कंसीव हो जाएगी। वह वाला टाइम क्या कहलाएगा, इसके लिए कौन सा पीरियड कहलाएगा, सर्विस पीरियड कहलाएगा, यानी प्रसव के पश्चात यह देखने को मिलता है। तो इसका जवान नर क्या कहलाता है, जवान मादा क्या कहलाती है, जिसने अभी तक बच्चा नहीं दिया हो, हीफर कहलाती है दोस्तों। क्या कहलाती है, हीफर कहलाती है। जवान हो जाएगा बुल काफ। बंदियाकृत नर मैंने बताया बोझा ढोने के लिए दोस्तों बुल्लक कहलाएगा। क्या कहलाएगा, बुल्लक कहलाएगा। मांस के लिए जो है वो स्टीर कहलाएगा। दोस्तों टीजर बुल क्या होता है, टीजर बुल वैसेक्टोमी किया हुआ नर होता है। कैसा नर होता है, वैसेक्टोमी किया हुआ नर होता है। देसी गाय का नाम बॉस इंडिकस होता है। क्या नाम होता है, बॉस इंडिकस होता है। बॉस इंडिकस इसका क्या होता है, नाम होता है। और विदेशी का क्या होता है दोस्तों, बॉस टॉरस जो है वो नाम आपको यहाँ देखने को मिलेगा। यहाँ बात करें राजस्थान में कितनी है, एक सौ उनचालीस लाख जो गायें हैं वो देखने को मिलती है। पहले नंबर पे राजस्थान में यहाँ लिख सकते हो, फर्स्ट है वो राजस्थान में फर्स्ट कौन है, आपका बीकानेर फर्स्ट पे है। और लास्ट में कौन है दोस्तों, तो धौलपुर जो है वो राजस्थान में कौन है, लास्ट है दोस्तों। बीकानेर कौन है, फर्स्ट है। तो सारी राम कहानी यही खत्म कर सकते हो। इसका दंत सूत्र कितना होता है, जीरो जीरो थ्री थ्री बट्टे चालीस तैतीस, जीरो तैतीस बट्टे चालीस तैतीस into two, incisor canine premolar और मोलर। बताओ ये जो कहानी है इस तरीके से देखो पूरी गाय जो है समाप्त हो गई। यहाँ देखो इसकी पॉपुलेशन, इसका वैज्ञानिक नाम, इसकी टर्मिनोलॉजी, इसका इंस्टीट्यूट कहाँ स्थित है, इसकी श्वसन दर, नाड़ी दर, इसका तापमान, औसत उम्र, यौवनावस्था, दंत सूत्र, कुल दांत, सब चीजें दोस्तों देखो यहाँ से इजीली क्लियर हो गई। इसके अलावा आप लोग ये भी कमेंट करके बताएंगे कि गाय में फुल माउथ कंडीशन कब आती है। फुल माउथ कंडीशन का मतलब पता है ना कि सारे परमानेंट जो दांत है वो गाय में कब तक आ जाएंगे। तो ये सारी डिटेल जो है गाय के बारे में एक चार्ट पे उकेर देना, ये है दोस्त शॉर्ट नोट। इसमें मैंने ये कहीं भी नहीं लिखा गाय का आवास कहलाता है, बारनिया बायरे बच्चे नहीं हो, गाय आवास बारन या बायरे। अब आपको पता है गाय का आवास बारन या बायरे कहलाता है। ये चीजें पढ़ोगे एक मिनट में रिवीजन हो जाएगा पूरी गाय का। ऐसे ही आपको किसका बनाना है, भैंस का, केमल का, ऐसे ही घोड़े का, ऐसे ही इनकी नस्लों का भी बना देंगे। ऐसे ही बीमारियों के चार्ट हो जाएंगे, जीवाणु जनित बीमारियां, ये इधर बीमारी का नाम, ये बीमारी के अन्य नाम, ये बीमारी का रोग कारक और ये कुछ उसका इंपॉर्टेंट लक्षण। इस तरीके से दोस्तों शॉर्ट नोट बनाओ, शॉर्ट्स देखना छोड़ दो, इंस्टाग्राम चलाना छोड़ दो कुछ दिनों के लिए, सिर्फ दो महीने के लिए छोड़ दो, एग्जाम की बढ़िया से तैयारी कर लो। लास्ट महीने में तो वैसे ही फिर डिप्रेशन में नहीं जा पाओगे, है ना। इतनी तैयारी ज़बरदस्त कर दो कि डिप्रेशन ही आपके आसपास नहीं आए, जा ही नहीं पाओगे डिप्रेशन में, चाह के भी नहीं जा पाओगे। इतनी ज़बरदस्त तैयारी कर दो दोस्तों, आपकी सफलता आपके कदमों के नीचे होगी दोस्तों। इस तरीके से शॉर्ट नोट बनाओ और मैं विचार कर रहा हूं इसी तरीके से आप लोगों के लिए बहुत प्यारे short notes और एमसीक्यूज की एक जो बुक तैयार करने की, ये मैंने आपको तरीका बताया कि short notes आप कैसे बनाएं दोस्तों। ठीक है दोस्तों, तो फिर मिलेंगे किसी नए वीडियो में। आपको क्या प्रॉब्लम है, किस टाइप का वीडियो चाहिए, आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करके बताएं। रक्षाबंधन की सभी को हार्दिक शुभकामनाएं। मिलते हैं दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।